अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैफुर रहमान और आज Chinese language course complete in Urdu के लेक्चर नंबर पचासी के साथ हाजिर हूं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। इस वीडियो में हमारे पास पहला वर्ड है मीलू, M I L U, मीलू। मीलू का मतलब लॉस्ट यानी गुम जाना। लेकिन आप सोच रहे हैं कि हमने तो पहले भी एक वर्ड पढ़ा था त्यूला, त्यूला का मतलब भी था गुम जाना। तो दोस्तों मैंने उस वक्त भी बताया था त्यूला जो वर्ड होता है वो चीजें गुम जाने के लिए इस्तेमाल होता है, और जो मीलू है ये किसी पर्सन, किसी बंदे, किसी इंसान, लिविंग चीजों के गुम जाने के लिए इस्तेमाल होता है। एग्जाम्पल देखते हैं जी पर्सन के लिए। वादा फंगियो मीलूला, मेरा दोस्त गुम गया है, ला यानी गुम गया है। निदा अर्ज मीलूला मा, निदा अर्ज मीलूमा या मीलूला मा, तुम्हारा बेटा गुम गया है क्या। रुगुआ व छू दाखुआ व मीलू, अगर मैं गया तो मैं गुम जाऊंगा। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों हमारे पास थो। थो का मतलब है टू स्टील, चुराना, चोरी करना। शही थो निदा शोथी पाओ, किसने तुम्हारा हैंडबैग चोरी किया। शही थो, किसने चोरी किया। थोरन, थोरन बोलते हैं थीफ को, चोर को। थाशिर थोरन, वो चोर है। वादा छ थोला, मेरी गाड़ी चोरी हो गई है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास चिर लियांग, जेड एच I चिर एल I N G, चिर लियांग मतलब क्वालिटी, क्वालिटी। चेगा ईफू दा चिर लियांग, इस कपड़े की क्वालिटी हन हाओ बहुत अच्छी है। नेक्स्ट है दोस्तों ये भी हमारे पास <clears throat> सुन ला, सुन ला लीव it, छोड़ो इसे, फॉरगेट it, दफा करो इसे, मिट्टी पाओ, हैं सुन ला मिट्टी पाओ, दफा कर यार। ठीक है, जब आप इस तरह से बोलना होता है तो आप बोलते हैं सुन ला। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास, ये गौर से समझिएगा, हमारे पास अभी ये तीन तरह के वर्ड हैं, एक है खुई, खई और नंग। ठीक है, ये तीनों ही कैन के लिए यूज होते हैं, लेकिन इनका थोड़ा सा डिफरेंस है, वो गौर से समझ लीजिएगा ताकि आपको मुश्किल ना हो। पहला जो वर्ड है दोस्तों ये हमारे पास है खुई। खुई का मतलब होता है कैन, कर सकना, मैं ये काम कर सकता हूं। हम सुनते हैं मुख्तलिफ तरह के सकना वाले जो जुमले, मैं जा सकता हूं, क्या मैं आ सकता हूं, क्या मैं खा सकता हूं, क्या मैं पी सकता हूं, ठीक है, हाँ मैं ये कर सकता हूं, मैं ये नहीं कर सकता। तो इन चीजों के लिए हम खुई, खई और नंग को यूज करते हैं। तो थोड़ा सा इनमें डिफरेंस है, वो जरा गौर से समझ लीजिएगा। पहला है जी खुई। खुई का मतलब है कैन, और ये उस वक्त यूज होता है जब आपने अपनी कोई स्किल बतानी हो या ठीक है एबिलिटी शो करनी हो, स्किल खास तौर पे खुई। एग्जाम्पल देखते हैं, एबिलिटी नी हुई शुआ चुंगवन मा, क्या तुम चाइनीज बोल सकते हो? यानी वो पूछ रहा है कि आपके अंदर ये एबिलिटी है कि आप चाइनीज बोल सकते हो। आप कहते हैं जी वाहुई शुआ चुंगवन, हाँ मेरे अंदर ये एबिलिटी है, मेरे अंदर ये काबिलियत है कि मैं चाइनीज बोल सकता हूं। तो देख रहा है आप, समझ आ रही है हुई। वप्पू हुई शुआ चुंगवन, इसका मतलब है कि मेरे अंदर एबिलिटी नहीं है चाइनीज बोलने की, मैं चाइनीज नहीं बोल सकता। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास खई। खई खई का मतलब है कैन, इसका मतलब भी वही है, लेकिन इसका मतलब इसको हमने उस वक्त यूज करना है जब जब हम बात कर रहे होंगे परमिशन की, किसी से आपने इजाजत लेनी हो, क्या मैं अंदर आ सकता हूं, क्या मैं जा सकता हूं, क्या मैं खा सकता हूं, क्या मैं पी सकता हूं, ठीक है, उस वक्त आपने खई इस्तेमाल करना है परमिशन के लिए। खई व चिल्लाइमा, क्या मैं अंदर आ सकता हूं। खई व जुआमा, क्या मैं कर क्या मैं आ, कर सकता हूं। निखई छू, तुम जा सकते हो। पोलाइट, खई जो है ये पोलाइटनेस को भी शो कर रहा होता है, यानी आपका रवैये के पोलाइटनेस होने को भी शो कर रहा है। निखई छू, हाँ आप लोग आप जा सकते हो। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास नंग। नंग का मतलब भी कैन है, लेकिन ये हम बता रहे होते हैं कि एबिलिटी, मतलब कि एबिलिटी शो करने के लिए कि आ, कि मैं ये काम करूंगा या नहीं करूंगा। अभी देखिएगा एग्जांपल, मतलब कि आप अभी काम करने के काबिल हैं या नहीं है, एबल टू do. वह लैला, मैं थक गया हूं। सोई वह पू नंग खाए छ, मैं गाड़ी नहीं चला सकता। अब देख रहे हैं आप, मेरी बात सुने। वह लैला सोई वह पू नंग खाए छ, इसलिए मैं गाड़ी नहीं चला सकता। अब वो कह रहा है मैं गाड़ी नहीं चला सकता, इसका मतलब ये नहीं है कि उसके अंदर एबिलिटी नहीं है, इसका मतलब है वो भी इस काबिल नहीं है, यानी वो थका हुआ है। एबिलिटी है, गाड़ी चला सकता है, थकुई खाए छ, वो गाड़ी चला सकता है, लेकिन उसके अंदर अभी वो काम करने की एबिलिटी नहीं है, यानी वो थका हुआ है, तो इसलिए हम यहाँ पे नंग इस्तेमाल कर रहे हैं। निप्पू नंग, तुम नहीं कर सकते, ठीक है। तो दोस्तों हमारे पास दो तरह के डिनाई करने का तरीका है, एक है पू, एक पू नंग या पू खई। जो पू नंग होता है ना, ये ज्यादातर हम गुस्से का शो कर रहा होता है, हमारे का हमारे गुस्से को शो करता है। पू नंग नहीं, आपसे कोई बंदा परमिशन मांगता है, आप उसे कह देंगे ना पू नंग, इसका मतलब है ये बंदा गुस्से में है, आपके गुस्से को शो करता है। लेकिन अगर आप पू खई कह देंगे ना, तो इसका मतलब है नहीं बेटा नहीं, ऐसे नहीं, पोलाइट अंदाज में पू खई, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों आप खई को जो है वो ओके की सेंस में भी इस्तेमाल करते हैं। ओके, आपसे कोई बंदा कुछ कहता है जी आ, मैं जाना चाहता हूँ, तो आप कहते हैं खई, इसका मतलब ओके ठीक है, ओके। ओके के लिए भी आप ये जिस तरह आप हाउदा इस्तेमाल करते हैं ना, उसकी जगह आप खई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, उम्मीद है आपको समझ आई होगी। फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट में पूछिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। लाइक शेयर करिएगा वीडियोस को और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को।